Hello everyone, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सानवी ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी के साथ एक गेहूं के आटे से बनने वाले मीठे का रेसिपी लेकर आई हूं। तो चलिए इसे बनाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक भगोना लिया हुआ है और इसमें मैं दो कप ले रही हूँ आटा, घर का गेहूँ का आटा है ये। इसे छा छान लिया है मैंने, दो कप लेंगे इसे। इसको आप जब भी चाहें बना सकते हैं घर में, क्योंकि ये घर का ही सामान से बनने वाला है इसको। और ये देखिए यहाँ पर मैंने किशमिश लिया हुआ है और ये नारियल है, ये किशमिश है और ये नारियल है। नारियल को मैंने काटा नहीं है, बस इसको कद्दूकस कर दिया हुआ है मोटा वाला पर। इसको इसमें हम ऐड करेंगे। तो इसको अभी मैं साइड में रख दे रही हूँ। पहले इसको हमें घोलना है। तो इसमें मैंने एक कप चीनी ऐड करूँगी। दो कप मैंने आटा लिया हुआ था तो एक कप चीनी मैं ऐड करूँगी और इसको घोल लेना है हमें। और ये देखिए यहाँ पर सलोनी और शुभम दोनों आ गए हैं लोग। मम्मी से पूछ रहे मम्मी क्या बना रही हो, मीठा खाना है, मीठा खाना है। तो तो मैंने बोल दिया बस कि हाँ मीठा बन रहा है, बस दो मिनट वेट करो लोग, इंतज़ार करो लोग, मीठा बनकर आएगा तुम लोग के पास। तो यहाँ पर मैंने चीनी ऐड कर दिया है और पानी, तो इसको घोल लेते हैं, गाढ़ा सा घोल। इसको अच्छे तरीके से हम घोल लेंगे। और तब तक सानवी आ गई कि मम्मी हमें भी घोलने दो, इसको घोलने में अच्छा लगता है। देखिए सानवी आकर खड़ी हो गई है और घोल रही है। घोलने तो आ नहीं रहा है बट घोल रही है। ये देखिए दिखा रही है कि मतलब कैसा घोलना है। नमस्ते भी कर रही है आप सभी को। ये देखिए मैंने घोल लिया हुआ है इसको। अब इसमें हम यहाँ पर ये जो ड्राई फ्रूट रखे थे, नारियल और किशमिश, इन सबको इसमें हम ऐड कर लेंगे और इसे भी अच्छे तरीके से हम इसमें मिला लेंगे। और यहाँ गैस पर मैंने कढ़ाई में तेल बैठा दिया हुआ था, ये रिफाइंड ऑयल है। इसमें हम एक एक करके एक एक कलछुल बड़े वाले चमचे से इसमें ऐड कर दिया हुआ है और हिलाते डुलाते इसको पलट लेंगे हम। ये देखिए कैसे गुब्बारे की तरह खिला हुआ है। और इसको पलटने के बाद मैं इसको बस दबाते हुए ऐसे ऐसे गोल गोल नचाते रहती हूँ, जो कि अंदर से इसमें थोड़ा सा भी मतलब कच्चापन नहीं रहता है, पक जाता है बढ़िया से। तो ये देखिए ये हमारा पुआ हो गया है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया पुआ बनकर रेडी हुआ है। तो ऐसे ही हम और सभी को बना लेंगे। तो अपन मैंने एक और डाल दिया कढ़ाई में। और फ्रेंड्स आप लोग को हमारा वीडियो थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए ये दूसरा वाला भी पुआ खिल गया है, इसे पलट लिया है मैंने। इसको भी दबा दबा कर हम घुमा लेंगे।
तो ये ये भी हो गया है, इसको अब निकाल लेते हैं हम अभी। और ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। अब कभी भी मन किया, जब भी घर में मन किया मतलब मीठा खाने का, तो इसको बस आटे से घोल कर चीनी इसमें ऐड करके हमें बना लेना है। ये देखिए मैंने सारा यहाँ पर बना लिया हुआ है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी हुआ था खाने में और इसमें नारियल को कद्दूकस करके डालने से बहुत ही टेस्टी बनता है। तो फ्रेंड्स इस ब्लॉग को हम यहीं पे एंड करेंगे, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।